नमस्कार दोस्तों, पूझा चक्ची चानल में आप सभी मेरे भाईयों और भेरों का बहुत बहुत स्वागत है जै माता दी, दुर्गा मैया से प्रातना कैसी की जाए, ग्रहस्ती में कैसे नियुमा का पालन किया जाए या आप डेली पूझा में ऐसे कैसे प्रातना करें कि आपकी सभी प्रकार की मनो कामना आपारानी सुने तदा उन्हें पून करें ये माना जाता है कि सोमवार और शुक्रवार को मा दुर्गा और मा पारवती की पूझा की जाती है मा जो है ममता मय है दया मय है अपने बच्चों के लिए मा से की गई प्रात्ना जो है बहुत जल्दी सुनी जाती है और वो पूरी भी होती है आप अपनी मम्मी से जब कुछ मांगते हैं भले ही उस चीज में देरी हो भले ही वो देर सवेर हो जाए परंतु वो जो चीज या वस्तु होती है या आपकी जो मनोकामनाई होती है आपकी मम्मी जरूर पूरा करती है उसी प्रकार मा जो है अपने बच्चों पर सदा अपना आशिरवाद रखती है वो कभी उनसे गुसा नहीं होती है कभी दूर नहीं होती है तो सच्चे मन से जैकारा लगा कर भी जैमातादी बोलते हैं या उन्हें याद करते हैं तब भी आपकी मनोकामनों की पूर्ती होती है परंतु पूजा पाट क्योंकि भगवान को अपने घर में स्थापित किया है तो कैसे की जाए कैसे नियुमों का आज जो है इसी पर चर्चा करते हैं सबसे पहले तो जब माता रानी की फोटो या प्रतीमा आप घर पर स्थापित करते हैं तो साथ ही साथ माता लक्ष्मी और माता कालका की शक्ती जो है आपके घर पर अपने आप ही स्थापित होती है मा जगदंबा जो है बहुत प्रेम मैं होती हैं बहुत ही प्रेम भरी होती है आप जब उनका मुख देखेंगे परंतु माता लक्ष्मी जो है आपके धन के भंडार भरती है धन्धानि से आपकी बरक्कत करती है मा काल का जो है शत्रों से आपकी रक्षा करती है साथ ही साथ मा जगदंबा की या माता रानी दुर माय जगधंबा की प्रात्ना करने से आपको जो है दस महाविद्याओं की प्राप्ती होती है कौल्स ही होती हैं जो दस महाविद्याओं उनके बारे में आखिते सबसे g Aceorownic जो भी फोटो स्थापित की हो उस पे चुनरी का होना अनिवारी रूप से माना जाता है। आप उसके उपर मुकुट भी स्थापित कर सकते हैं जो की बहुत शुब रहता है। माता रानी को मुकुट अर्पित करने से आपके जीवन में सदेव ताज जैसी अनुभूती होती याने की आपको बहुत सी ऐसी चीज़े मिलती हैं जो रासी सुक प्राप्त करवाती है। इसके अलावा माता को आसन देना भी अनिवारी माना जाता है। रेश्मी आसन लाल रंका होना चाहिए, कौटन का होना चाहिए परन्तु ये आसन जो है लाल रंका ही होना चाहिए इस बात का ध्यान रखें। पूजा पाट में पूजा करते समय आपके लिए जो आसन होगा उनी लाल आसन मिल जाए तो बहुत शुब रहेगा, नहीं मिल पाता है तो कौटन का लाल आसन का ही आप प्रयोग करेंगे, सूर उदर से पहले स्नान करें, स्वच कपड़े, साफ कपड़े पहन कर ही पूजा प चमड़ा मरे हुए जानवर की वस्तूओं जो मर जाते हैं उसके बाद ही उनके जो चमड़े का प्रयोग वस्तूओं में किया जाता है, तो वो जो है कहीं ना कहीं तामसिक माना जाता है, अशुद माना जाता है, इस बात का ध्यान रखें, जूते चपल नहीं जाना क्योंकि साफ सफाई जो होती है आपके उपर रहती है कि आपके इस प्रकार से माता रानी के जो मंदिर को है साफ रखते है, इसके अलावा आप जो है माता को जब लकडी के पाटे पर बिठाएंगे या जब आप उन्हें स्थापित करेंगे, तब अगर आपको आम की लकड बिठाकर जो है उस पर माता दुर्गा की फोटो या प्रतिमा को स्थापित करें, माता रानी को जब आप सुबह उठते हैं तो सुबह सुबह उठते ही आप जो है आशिरवाद लेते हुए आप जो आपका नित्तिकर्म होता है करने के बाद नहाने के बाद माता रानी को आ आप जो है हे मा आप उठे या ऐसा करके जब हम किसी अपने प्रिये जन को उठाते हैं वैसे अपने शब्दों में उठाएं उन्हें दूद का भोग लगाएं उसके बाद उन्हें सनान करवा के चुनिरी पहनाएं माता के शिंगार में कुमकुम का बहुत महत्व माना जाता है कुमकुम का तिलक जरूर लगाएं माता रहनी को और इसके अलावा अगर आप उनका सासिंगार अपने शमता अनुसार जैसे हार पहनाना दिया ताजे फूलों का हार मिल जाता है तो अच्छा रहता है नहीं मिलता तो आप जो बाजार में मालाएं मिलती हैं उसे ले ले और पर उन्हें समय समय पर बदल कर धोदो कर माता को पहनाते रहे इसके अलावा धूप का प्रयोग बहुत अच्छा रहता है अखंड जोती अगर जलाई जाती है परन्तु यहां पर अखंड जोती के लिए में कहूंग दो शब्द कहलेते हैं अखंड जोती जो होती है जिस घर में स्थापित की जाती है वहाँ पर तामसिक भोजन का प्रयोग नहीं किया जाता है वो व्यक्ति जो है चम्डे से बना प्रयोग नहीं कर सकता है तो उस पूजा पाट के बहुत नियम होते हैं महिलाओं की शुद् अगर आपके साथ नहीं रहता है तो बहरी वाना जाएगा उनके आने पर भी माता रानी के दर्शन जो है एकदम से उन्हें नहीं करवाने चाहिए कोई भी व्यक्ति कुछ भी चीज लेकर आता है तो उस मंदिर में नहीं आप रख सकते हैं या वहाँ पर उन्हें दर्शन नहीं करा सकते हैं इसके अलावा जो है माता रानी को हम जब भोग लगाते हैं अभी अखन जोती के बाद हम नॉर्मल पूजा की बात कर रहे हैं सुभे सवेरे दूद का भोग इसके बाद जो है आप दुपहर का माता रानी को निहलाने के बाद जो है या उन्हें चुनरी पहनाने के बाद क्योंकि फोटो होगी तो दुली हुई चुनरी मूर्ती होगी तो सनानाधी करवाने के बाद आप जो है माता रानी को भोग लगाएंगे भोग में जो है प्याज लसन से बना कोई भोजन नहीं होना चाहिए सुखा नाश्ता ले सकते हैं खीर ले सकते हैं आपको लगाना है इसके अलावा रात का भुजन रहेगा और रात को अगर आप फिर सोते समय दूद वगएरा अगर अरपित करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं अब आप बोलेंगे दीदी आपने बहुत से नियम बता दिये हैं नियम बहुत ये आप अभी सुनने में शायद आपको बहुत जादा लग रहे होंगे नियम बहुत छोटे है आप ऐसा माल लीजिए कि आपके घर पर आपकी साक्षात मम्मी आई है या आपकी माता जी है तब उनकी सेवा कैसे करते हैं बस वैसे ही कर दीजिए आपको बिल्कूल भी नियम का तो पता ही नहीं लगेगा आ परंतु ये अगर आपने नियम अपना लिये हैं शुद्धी के और पूजा पाट में आप जब आरती करते हैं आप आरती अगर डेली नहीं कर पाते हैं तो शुक्रवार का नियम बना लीजिए आप डेली कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा इसके अलावा पूजा साम बना लीजिए ये आप डेली भी कर सकते हैं समय अगर आपके पास हो तो पूजा करने के लिए जो है आपको सिर्फ शुद्धता का ध्यान रखना है और सच्चे मन का ध्यान रखना है घर में नया फल आता है नया कोई मिठाई आती है नया कुछ भी आता है तो सबसे पहले म माता रानी के चड़नों में अर्पित करें कि आपका ही घर है धंदाने से बरकत रखें, भंडार भरे रखें माता रानी और अपने बच्चों पे क्रपा रखें, इतना सा आप दो बोल प्यार से बोल दीजिए, आप देखेंगे कि आपके घर में धंदान की बरकत जो है एक से कुम-कुम लगाते हैं, हम मांग भरते हैं, जिस भी रंग से आप मांग भरते हैं, कई लोग औरिंज सिंदूर यूज़ करते हैं, कई लोग लाल सिंदूर यूज़ करते हैं, तो जो भी आप सिंदूर यूज़ करते हैं, छोटी सी कटोरी में माता रानी के सामने रख डेली पूजा के बाद नियम बना लीजिए कि आपको सिंदूर अपनी मांग में भरना है। पती पत्नी के प्रेम में आप देखेंगे कितना मुनाफ़ा होता है। आपके पती आप जो हैं आपको सम्मान देने लगेंगे। घर में सम्मान की प्राप्ति होगी। साथ ही साथ आप पर माता लक्षमी की गरप आपने आप होने लगी। सोहागन महिलाएं विशेश तोर पर तयार होके माता रानी की जब पूजा करती हैं क्योंकि महिलाएं सदेव शक्ति का स्वरूप मानी जाती हैं। तो अपने आप ही उनमें जो है शक्ति जागरत होने लगती है तता उने कहीं न कहीं जो है यह शक्ति का अनुभवी बहुत जल्दी होने लगता है। के अलावा मेरे भाईयों और भेहनों एक सवाल जो सबसे जादा आया था कि माता रानी को भोग लगाते समय किन बरतनों का प्रयोग करना चाहिए। तो शास्त्र अनुसार जो है सोने चांदी के बरतन सरविश्रिष्ट बाने जाते हैं। परन्तु आप इनकी जगा कर पीतल के बरतनों का प्रयोग करते हैं तो वह सोने के समान ही सुख आपको प्रदान करते हैं। तो घर में मातारानी का ग्लास, मातारानी की कटोरी, मातारानी की प्लेट और जो छोटा चम्मज होता है, यह सैट आपको आसानी सभजार में मिल जाएगा, आप जो है मातारानी के यह बरतन रखें, जिसमें आप इन्हें दूद का भोग लगाएंगे, खीर का प्रसाद या फ अब आखरी एक मंत्र जो की तांत्रिक दुर्गा यंत्र भी कहा जाता है, ये मंत्र जो है करने से आपकी सभी मनो कामनों की पूर्ती होती है, दुर्गा चालीसा पाट नहीं कर सकते हैं, डेली आप माता रानी का सिर्फ एक मंत्र दिया अगर वत्ती करते समय अगर ये कर लेत तो आपके जीवन में सम्मनो कामनाओं की प्राप्ति अपने आप होने लगती है ये मैं दिस्क्रिप्शन में भी लिख दूँगी अभी आपको चारण करके कह देती हूं ताकि आप ध्यान से सुनें नहीं बोल सकते हैं तो इतना ये जो क्लिप है निकाल कर रख लें और इसे डेली आप सुननीजिए तो भाईयों और भाईयों आज अपनी माणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूं आज के वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा हम फिर मिलेंगे किसी नए विशे पे चर्चा करते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद म